दोस्तों, यूं तो नेटफ्लिक्स पर क्राइम और थ्रिलर के ऊपर बहुत सारी Hindi Web Series अवेलेबल है, लेकिन दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी Hindi Web Series के बारे में जो कि नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल तो है, लेकिन इन सीरीज को आप अपनी फैमिली के साथ देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे। नंबर सेवन, रे। दोस्तों, यह एक ऐसी वेब सीरीज है जिसमें आप चार स्टोरी का आनंद उठाने वाले हैं, क्योंकि इस सीरीज में चार एपिसोड रिलीज किए गए हैं और चारों ही एपिसोड्स में आपको नई नई कहानियां और नए नए कैरेक्टर्स नजर आने वाले होंगे। तीन एपिसोड्स यूं तो बहुत ही ज्यादा फ्रेश बनाई गई है, लेकिन इसकी एक एपिसोड में आपको कुछ ऐसे दृश्य नजर आने वाले होंगे जो एटलीस्ट आप अपने फैमिली के साथ देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे। अदरवाइज इस सीरीज के हर एक एपिसोड बड़ी ही फ्रेश और बड़े ही यूनिक कॉन्सेप्ट के ऊपर बनाई गई है। इस सीरीज में आप जितने भी स्टोरी देखने वाले होंगे वह सभी के सभी आपको बहुत ही ज्यादा यूनिक लगने वाले होंगे, यानी कि इस सीरीज के हर एक एपिसोड बड़े ही डिफरेंट कॉन्सेप्ट के ऊपर बनाई गई है। इसकी I M D B rating है टेन में सेवन पॉइंट वन। इसे चाहे तो आप देख सकते हैं नेटफ्लिक्स पर। Number six, class. दोस्तों, स्कूल के बच्चों में आपने बहुत बार अपने गर्लफ्रेंड को लेकर फाइट करते हुए देखा होगा, लेकिन कुछ ऐसे भी स्कूल के बच्चे होते हैं जो कि बड़े बड़े क्राइम्स को अंजाम देते हैं और यही चीज इस सीरीज में दिखाने की कोशिश की गई है। कहानी की शुरुआत होती है एक ऐसे स्कूल स्टूडेंट से जिसकी डेड बॉडी उसी के फ्लैट के नीचे पाई जाती है और कहानी की शुरुआत यहीं से होती है। पुलिस किसी भी तरह से इस डेड बॉडी केमिस्ट्री को सॉल्व करना चाहती है, लेकिन असल में स्कूल के बच्चों में से कौन कातिल है यह ढूंढ के निकालना उनके लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रहा होता है। और लास्ट तक इस केस को किस तरह सॉल्व की जाती है यह तो आपको इस सीरीज को देखने के बाद ही पता चलने वाली है। सीरीज की प्रेजेंटेशन बड़ी ही मिस्टीरियस तरीके से की गई है, लेकिन दोस्तों इस सीरीज में भी आपको कुछ ऐसे दृश्य नजर आने वाले हो जाएंगे जो कि एटलीस्ट आप अपने फैमिली के साथ देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे। इसके टोटल आठ एपिसोड रिलीज किए गए हैं और हर एक एपिसोड बड़े ही इंटरेस्टिंग तरीके से प्रेजेंट की गई है। ये सीरीज आपको इलाइट सीरीज की मिलती जुलती कॉपी भी लग सकती है। इसकी I am D B rating है दस में सिक्स पॉइंट थ्री। नंबर फाइव पर है राणा नायडू। राणा नाम का एक ऐसा आदमी जो कि बॉलीवुड के हर एक इलीगल काम को हैंडल कर रहा होता है और भी बहुत सारी दिलचस्प बातें आपको ये सीरीज देखने के बाद ही पता चलने वाली है। इसमें और भी बहुत सारे पहलू हैं जो कि बड़े ही डिफरेंट एंगल से दिखाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन इसकी कॉन्सेप्ट लास्ट में जाकर एक ही जगह पर रुक जाएगी। इस सीरीज में आप देखने वाले होंगे कि एक फैमिली जो कि एक दूसरे की दुश्मन रहती है, लेकिन मुसीबत आने पर यह फैमिली किस तरह एकजुट हो जाती है, यह भी इस सीरीज में दिखाने की कोशिश की गई है।
लेकिन दोस्तों, इस सीरीज में भी आपको कुछ ऐसे दृश्य नजर आने वाले हो जाएंगे जो कि एटलीस्ट आप अपने फैमिली के साथ देखना बिल्कुल ही पसंद नहीं करेंगे। इसके टोटल टेन एपिसोड रिलीज किए गए हैं और हर एक एपिसोड बड़ी ही इंटरेस्टिंग तरीके से प्रेजेंट भी की गई है। एटलीस्ट यह सीरीज आपको किसी भी जगह पर बोर नहीं करने वाली होगी। सीरीज में आप थ्रिल के साथ अच्छा खासा एक्शन भी एंजॉय करने वाले होंगे। इसकी I M D B rating है टेन में सेवन। नंबर फोर, यह काली काली आंखें। दोस्तों, यह सीरीज में एम एल ए की बेटी विक्रांत से शादी भी कर लेती है, लेकिन विक्रांत अपना पीछा किसी भी तरह से अपनी पत्नी से छुड़ाना चाहता है और अपने प्यार के पास वापस जाना चाहता है। और विक्रांत अपनी पत्नी को मारने के लिए क्या क्या करता है, ये तो आपको इस सीरीज को देखने के बाद ही पता चलने वाली है। लास्ट तक विक्रांत अपने मंसूबे में कामयाब हो पाता है या फिर नहीं हो पाता है, यह भी इस सीरीज में बखूबी दिखाई गई है। लेकिन दोस्तों, सीरीज की एंड एपिसोड देखने के बाद हमें यह पता चल जाता है इसकी सीजन टू बहुत जल्द रिलीज होगी। इसके टोटल एट एपिसोड रिलीज किए गए हैं और हर एक एपिसोड बड़े ही इंटरेस्टिंग तरीके से आपके सामने प्रेजेंट भी किए गए हैं। सीरीज की स्टोरी आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाली होगी। एटलीस्ट यह सीरीज आपको किसी भी जगह पर बोर नहीं करने वाली होगी। इसकी स्टार्टिंग से लेकर एंड तक भरपूर एंटरटेनमेंट आप एंजॉय करने वाले होंगे। इसके टोटल एट एपिसोड रिलीज किए गए हैं। इसकी I M D B rating है टेन में सेवन। नंबर थ्री, she. इस सीरीज में एक लेडी है जिसे एक खतरनाक टास्क दिया जाता है, यानी कि उसे कुछ ऐसा टास्क दिया जाता है कि वो मुंबई के सबसे खतरनाक अंडरवर्ल्ड डॉन को वो किसी भी तरह से हिरासत में ले और लास्ट तक यह फीमेल लेडी कांस्टेबल किस तरह अपने काम को सक्सेस करती है, यह तो आपको इस सीरीज को रिलीज किए गए हैं। इसके की I M D B rating है then में सेवन पॉइंट फाइव। नंबर एक पर है कैट। दोस्तों, शुरुआत होती है गुरनाम से, जो कि पंजाब में अपने भाई के साथ बड़ी ही आराम से रह रहा होता है, लेकिन अचानक से ही उसके भाई को ड्रग्स स्मगलिंग के केस में पुलिस गिरफ्तार कर लेती है। वह अपने भाई को छुड़ा तो लेता है, लेकिन पुलिस उसे एक खतरनाक टास्क देती है, यानी कि वह पंजाब पुलिस का मुखबिर बन जाता है और मुखबिर बनने के बाद वह पंजाब पुलिस की किस तरह सहायता करता है और पंजाब से ड्रग्स रैकेट को किस तरह खत्म करता है, ये सारी की सारी चीजें इस सीरीज में दिखाई गई हैं। सीरीज में एक और पहलू है जो कि सच में बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है और उस पहलू को जानने के लिए आप इस सीरीज को एक बार जरूर देखिए। सीरीज की एपिसोड वन से लेकर एपिसोड एट तक आप किसी भी जगह पर बोरियत फील नहीं करने वाले होंगे। इसकी प्रेजेंटेशन इतनी ज्यादा इंटरेस्टिंग है कि इस सीरीज को अगर आप एक बार देखना शुरू कर देते हैं तो खत्म किए बिना उठ नहीं पाएंगे। इसके टोटल एट एपिसोड रिलीज किए गए हैं और हर एक एपिसोड सच में माइंड ब्लोइंग है। इसकी I M D B rating है टेन में एट पॉइंट वन। लेकिन दोस्तों, इस सीरीज को भी हो सके तो आप अपने फैमिली के साथ ना ही देखें तो ठीक है, क्योंकि इस सीरीज के दो या तीन एपिसोड्स में आपको कुछ ऐसे दृश्य नजर आने वाले होंगे जो कि एटलीस्ट आप अपने फैमिली के साथ देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे।